नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज Ashima Mahajan Hindi learning channel पर लेकर आई है Anandam Sanskrit Vyakran Class 6 के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर नंबर 10। इस वीडियो में बच्चों इजी एक्सप्लेनेशन के साथ सॉल्व बुक एक्सरसाइज और वर्कशीट भी आपको सॉल्व की हुई मिलेगी। ओके, जितने भी चैप्टर मेरे चैनल पर अपलोड हुए हैं इस बुक के, उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। अगर कोई चैप्टर आपको डिमांड में है तो कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। आज के चैप्टर का नाम है चित्राधारितम वर्णनम, यानी कि चित्रों पे आधारित वर्णन बच्चों को सिखाना है आज। तो बच्चों सबसे पहले कोई भी चित्र जब सामने आए तो उस चित्र को देखकर उसका नाम पहचानना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है, कि ये चित्र कौन सा है। उसके बाद सेंटेंस जो भी बनाओ छोटे-छोटे बनाओ और इजी वर्ड्स में बनाओ। ओके, फिर जो भी घटना आप बताने जा रहे हो उसको बहुत इजी वे में प्रेजेंट करो और सारे वाक्य लट लकार में यानी कि प्रेजेंट टेंस में बनाओ और ज़्यादा से ज़्यादा पुल्लिंग शब्दों का प्रयोग करो या नपुंसकलिंग शब्दों का प्रयोग करो। और धातु प्रयोग यानी कि कर्ता के अनुसार ही क्रिया का प्रयोग आपको करना है। वाक्यों का आरंभ करने के लिए ये वर्ड्स यूज कर लीजिए। इदम चित्रम, ये चित्र जो भी आपके सामने पिक्चर हो इसका है। ओके, अत्र चित्रे, यहाँ चित्र में, प्रदत्ते चित्रे, दिए गए चित्र में, असीमन चित्रे, इस चित्र में, या कोई भी वाक्य रिपीट कर सकते हो आप इनमें से। ओके, फिर आपको ध्यान रखना है संख्या शब्दों का प्रयोग कैसे करना है। ये तो आपके मूल शब्द हैं, एक के लिए एक, दो के लिए द्वि, तीन के लिए त्रि और चार के लिए चतुर। लेकिन पुल्लिंग में एक बालक के लिए एक है, एक लड़की के लिए एका और एक फल के लिए नपुंसकलिंग में एकम लगेगा। फिर दो बालकों के लिए पुल्लिंग में द्वौ लिखोगे, लड़कियों के लिए द्वे कन्या लिखोगे और द्वे पुस्तकें लिख दोगे नपुंसकलिंग में। तीन लड़कों के लिए त्रय लिखोगे, तीन कन्याओं के लिए तिस्त्र लिख दोगे और तीन फलों के लिए त्रीनी फलानी लिख दोगे। चत्वारह, चार के लिए संख्या यूज होगी पुल्लिंग में चत्वारह, चतस्त्र होगी स्त्रीलिंग में और चत्वारी होगी नपुंसकलिंग में। अगर इन शब्दों का प्रयोग आपने इस ढंग से कर लिया तो बहुत अच्छे से आपके 5 में से 5 मार्क्स चित्र वर्णन में आ जाएंगे। आपकी बुक में लिखा है जीवन में चित्रों का बहुत महत्व है। सबसे पहले बच्चे को कुछ सिखाने के लिए उसको चित्र दिखाते हैं। आपको भी अगर हमें कुछ सिखाना होगा तो पहले पिक्चर दिखाएंगे ना उसकी। स्मार्ट बोर्ड स्कूल में आजकल यूज़ हो रहे हैं, तो जो बच्चा स्मार्ट बोर्ड से जल्दी चीज़ सीख लेता है ना, उस चीज़ का असर ज़्यादा देर तक बच्चे के दिमाग पे रहता है।
और उस पर अधिक से अधिक बातचीत भी करते हैं। इस प्रयोग से बच्चा जल्दी सीखता है। बच्चों को संस्कृत भाषा में एक्सपर्ट बनाने के लिए, सिद्धहस्त बनाने के लिए चित्र वर्णन की सहायता ली जाती है। इसके द्वारा छात्र चित्र देखकर संस्कृत में विचार कर वाक्य लिखते हैं। ये विधा छात्रों में क्रिएटिविटी विकसित करती है, रचना शक्ति। चित्र वर्णन करते समय कौन कौन सी बातों का ध्यान रखना है कि चित्र में दिखाए गए दृश्य का पहले नाम समझें, फिर छोटे वाक्य बनाएं, फिर सब्जेक्ट और वर्ब अकॉर्डिंगली यूज करें, फिर चित्र वर्णन में हमेशा प्रथम पुरुष के कर्ता का प्रयोग करें, जैसे स, तौ, ते, प्रथम पुरुष। क्रियापद सदैव लट लकार वर्तमान काल में होना चाहिए, जैसे कि मैंने पहले बताया, और पूर्ण वाक्य लिखकर पूर्ण विराम का प्रयोग जरूर करना है। अब नीचे आपको चित्र दिया गया बेटा, फाइव सेंटेंस बनाने हैं, पांच वाक्यों में चित्र वर्णन कीजिए। एक पोंड का चित्र है, एक तालाब का, है ना। तो इदम चित्रम तड़ागस्य अस्ति, ये चित्र तालाब का है। तालाब के किनारे पर क्या दिखाई दे रहा था? वृक्ष है, क्योंकि मंजूषा में वृक्षा वर्ड दिया हुआ है तो यूज तो करना ही है। तालाब के किनारे वृक्ष हैं। फिर मछलियां हैं, वर्ड मीना, जल में मछलियां तैर हैं। उसके बाद एक आदमी मछलियों को देखता है, एक क्या है, नर है, मीनान पश्यति। फिर बगुला जल के ऊपर बैठा है। ओके, दूसरा चित्र पुस्तकालय का, लाइब्रेरी का है, तो आपने लिख दिया दिए गए चित्र में एक पुस्तकालय है, प्रदत्ते चित्रे एक है पुस्तकालय अस्ति। पुस्तकालय में अनेक पुस्तकें और समाचार पत्र हैं। फिर छात्र पुस्तकें लेकर पढ़ते हैं। फिर पुस्तकालय का अध्यक्ष छात्रों को पुस्तकें प्रदान करता है। पुस्तकालय की दीवार पर घड़ी है। क्लियर हो गया। तीसरा चित्र क्लासरूम का है, जिसमें एक टीचर है, बोर्ड पे कुछ लिख रही है, बच्चे पढ़ रहे हैं। तो आइए, अत्र चित्रे एका कक्षा अस्ति, यहाँ चित्र में एक कक्षा है। कक्षा में छात्र पढ़ते हैं, कक्षायाम छात्राः पठन्ति। अध्यापिका छात्रों को पढ़ाती है, अध्यापिका छात्रान् पाठयति। अध्यापिका के हाथ में पुस्तक है, अध्यापिकाया हस्ते पुस्तकम अस्ति। अध्यापिका ने शिक्षण पट पर यानी कि ब्लैक बोर्ड पर वाक्य लिखती है, अध्यापिका ब्लैक बोर्ड पर वाक्य लिखती है। अब अभ्यास कार्य में आपको चित्र दिखा दिया गया है और शब्दों की सहायता से आपको वाक्य पूरे करने हैं, यानी कि एक गांव का चित्र है। इदम चित्रम ग्रामस्य जीवनस्य अस्ति, ये चित्र गांव के जीवन का है। गांव में लोग सामान्य होते हैं, यानी कि सिंपल होते हैं। यहाँ चित्र में सुंदर घर हैं। प्रातःकाल होने पर उदय हुआ सूर्य सुंदर है। यहाँ उन्नत वृक्ष है। ठीक है, आगे बेटा कार्यशाला।
यानी कि आपको ये एग्जाम्पल दे दिया गया है कार्यशाला का। यहाँ चित्र में संस्कृत की कार्यशाला है। सभी दीवारों पर भित्ति संदेश लिखे हैं। यहाँ अनेक अध्यापक बैठे हैं। अध्यापकों की सहायता से छात्र पंक्तियों में उठते हैं और कक्षा यानी कि कमरा, कक्ष है ना, कमरा सुसज्जित, बहुत सजा हुआ और सुंदर है। मंजूषा की सहायता से पांच वाक्यों में चित्र वर्णन करना है। आपको पता है ये विद्यालय की प्रार्थना सभा का चित्र है। टीचर खड़ी है, लड़की गा रही है तो टीचर भी प्रार्थना गा रही है। तो आइए देखते हैं वाक्य कैसे बनेंगे। एतत् चित्रम विद्यालयस्य अस्ति। ये चित्र विद्यालय का है। विद्यालय में प्रार्थना सभा होती है। विद्यालय में प्रा-, विद्यालये प्रार्थना सभा भवति। छात्र ध्वनि विस्तारक यंत्रेण गायन्ति। छात्र लाउड स्पीकर की सहायता से गाते हैं। अध्यापिका भी प्रार्थना गाती है। अध्यापिका भी अपि प्रार्थनां गायति। विद्यालय में वातावरण शुद्ध है। विद्यालय वातावरणम शुद्धम अस्ति। उसके बाद आपको राजमार्ग का चित्र दे दिया गया है बेटा। राजमार्ग का चित्र दे दिया गया है तो उसके बारे में हम वर्ड्स लिख, वाक्य लिखेंगे। अच्छा, पहले हम एक मेले का चित्र देख लेते हैं। ये चित्र मेले का है। एतत् चित्रम मेलकस्य अस्ति। बालक सुंदर परिधान यानी कि कपड़े धारण करके मेले जाते हैं। तत्र वहाँ धूला यानी कि झूला और वायु के गुब्बारे, जो आपके गुब्बारे होते हैं, हैं वहाँ झूले और वायु के गुब्बारे हैं। मेले में बहुत सी सुंदर सजी दुकानें हैं। आपनानी मतलब दुकानें। बालिका गुड़िया खरीदने के लिए खरीदना चाहती है। पंचालिका मतलब गुड़िया। बालिका जो है डॉल खरीदना चाहती है, गुड़िया खरीदना चाहती है, ठीक है। उसके बाद राजमार्ग का चित्र आपको अगले में दे दिया गया है। एतत् चित्रम विद्यालयस्य अस्ति। ये चित्र विद्यालय का है, सॉरी राजमार्ग का है। ये चित्र राजमार्ग का है। एतत् राजमार्गस्य चित्रम अस्ति। मार्ग में बहुत सी बसें और कारें चलती हैं। मार्गे बहूनि बसयानानि कार्याणि च चलन्ति। नगरों में यातायात आसान होता है। नगरेषु यातायात सुलभः भवति। जब मार्ग रुक जाता है तब लोग व्याकुल होते हैं। यदा मार्ग अवरुद्ध भवति तदा जना व्याकुला भवन्ति। मार्ग में विभिन्न प्रकार की लाइटें होती हैं तो मार्गे विविध वर्णानां प्रकाशः भवति। वर्कशीट में दो प्रैक्टिस के लिए आपको बेटा दे दिए गए हैं चित्र। पहला चित्र बाग का है और दूसरा खेल के मैदान का है। ओके, तो आइए बाग के मैदान, बाग की बात करते हैं पहले बगीचे की। तो हम बहुत ही इजी, आपको तो भरनी है फिलिंग इन द ब्लैंक्स।
अब आप लिखेंगे इदम उद्यानस्य चित्रमस्ति, ये बाग का चित्र है। फिर लिखेंगे उद्यान में क्या क्या है, वृक्षा और सरिता। वृक्षाः सरिताः, सरिता एक ही है, वृक्षाः पे विसर्ग आ जाएगी, सरिता नदी हो गई, फिर मछलियां हो गई और कछुए हो गए। फिर सरिता में मीना तैरती हैं, मछलियां तैरती हैं, तरंती आ जाएगा। फिर वृक्षेषु, वृक्षों पर खगा पक्षी भवंती वसंती रहते हैं। फिर पक्षियों के बच्चे घोंसलों में रहते हैं, शावकाः यानी कि खगाः शावकाः, खगा नाम शावकाः। उसके बाद है सेकंड आपका खेल के मैदान का चित्र है। आप लिखेंगे अब एतत् चित्रम क्रीडांगणस्य अस्ति, क्रीडांगणम विद्यालय अस्ति, खेल का मैदान विद्यालय में है, वहाँ छात्र फुटबॉल खेलते हैं। फिर क्रीडांगन में वृक्ष भी है और क्या दिखाई दे रहा है, वहाँ एक खेल का भवन भी है। आगे आपको रिटर्न में मिल जाएगा बेटा। ये आपके आंसर रहे। अगर कोई कंफ्यूजन रह जाती है तो आप यहाँ से देख सकते हैं। तो आपका चैप्टर हुआ कंप्लीट। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप कोई और भी चैप्टर डिमांड में चाहते हैं तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन हिट कीजिए, उसके बाद अपनी डिमांड बताइए कमेंट सेक्शन में कि आपको कौन सा चैप्टर चाहिए। Till then good bye students.